तो दोस्तों, आज की इम्पोर्टेंट वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं एक ऐसे जादुई पौधे के बारे में जो आपके लाखों रुपए बचा सकता है, जो आपकी बीमारियों पर खर्च होते हैं और ये बहुत सी बीमारियों में अचूक फ़ायदा करता है, ख़ास तौर से ऐसे असाध्य रोगों में जिन पे आपको बहुत कष्ट उठाना पड़ता है, जिन बीमारियों की वजह से उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसके अलावा ये देखने में भी बहुत ही खूबसूरत होता है, तो अगर आप इसे अपने घर में लगाएं तो बहुत ही आपके लिए फ़ायदेमंद होगा प्राकृतिक रूप से भी। इसके अलावा जो आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाएगा। और हम तो यह भी कह सकते हैं कि अगर आप इस पौधे को अपने घर पे लगा लें तो आपके लिए ये एक हेल्थ इंश्योरेंस का काम करेगा। अगर आप केवल इसके दो पत्तों का भी खाली पेट सेवन कर लेते हैं तो बहुत सारे आपके पैसे बच सकते हैं। और ये ख़ास तौर से जो पौधा आप देख रहे हैं ये है patharchatta का। इसमें बहुत सारे औषधीय गुण होते हैं और अनेकों रोगों में आयुर्वेदिक औषधियों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। काफ़ी नाम है इसके, जैसे कि air plant, cathedral bells, life plant और मैजिक लीफ के नाम से भी इसे जाना जाता है। इसके अलावा इसे भस्म पथरी, पाषाण भेद और पर्णपट्टी के नाम से भी जानते हैं। मेडिकल साइंस में भी इसके गुणों को अब माना जा रहा है। और इस पौधे की पत्तियों के अगर टेस्ट की बात करें तो पत्तियां स्वाद में खट्टी और नमकीन होती हैं। और दोस्तों, अगर किसी को भी पथरी की समस्या है तो अगर आपके पास ये पौधे हैं तो आप इसकी पत्तियों से उसकी समस्या को दूर कर सकते हैं। ये बिल्कुल सेहत के लिए रामबाण है। और पथरी में इसका प्रयोग करने के लिए आपको patharchatta के पत्तों का गुनगुने पानी के साथ सेवन करना है। ऐसा करने से आपको पथरी की समस्या से राहत मिलेगी। अच्छे परिणाम के लिए दो पत्तों का खाली पेट ही आपको सेवन करना है, यानी सुबह सुबह जब आप उठते हैं तो नित्य कर्म के बाद इसके दो पत्ते धो लीजिए, साफ पानी से स्वच्छ कर लीजिए और उसका आप चबाकर प्रयोग करें। उसके बाद आप गर्म पानी पिएं। इसके अलावा एक खास बात का और ध्यान रखना है, पथरी की समस्या में जब आप इन पत्तों का सेवन करें तो दिन में कम से कम आठ से दस गिलास पानी पिएं। वो मौसम के अनुसार आप ले सकते हैं, जैसे गर्मियों का मौसम है तो बिल्कुल सादा पानी आपको लेना है, सिंपल पानी, ना गर्म हो ना ठंडा हो। और अगर सर्दियों का मौसम है तो गर्म पानी भी आप ले सकते हैं। इसके अलावा अगर कभी पेट में दर्द हो तो उसके लिए भी ये रामबाण औषधि है।
बहुत ही आसान है। आपको patharchatta के रस में, इन पत्तों के रस में सौंठ का चूर्ण मिलाकर सेवन करना है। हल्की सी सौंठ की मात्रा डालनी है, ज़्यादा नहीं, चुटकी भर, और आप इसे लीजिए। ये आपके पेट के दर्द को तुरंत राहत देता है। पेट से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने के लिए इसका प्रयोग भी किया जाता है। तो बहुत ही ज़बरदस्त गुण है patharchatta के अंदर। इसके अलावा जो किडनी की समस्याएँ होती हैं उनके लिए भी ये रामबाण औषधि है। यूरिनरी डिसऑर्डर्स को दूर करने के लिए Ayurveda में सदियों से इसका इस्तेमाल होता है। इसका काढ़ा मिलता है जो आपको आयुर्वेदिक स्टोरों पर मिल जाएगा। उससे पेशाब में जलन, रुक रुक कर पेशाब जैसी परेशानी दूर हो सकती है। इसके अलावा patharchatta एक और ख़तरनाक बीमारी यानी पाइल्स की बीमारी को भी जड़ से ठीक कर देता है। उसके लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। उसके लिए आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसके पत्तों को चबाना है और ऊपर से गुनगुना पानी पीना है। प्रातःकाल बस इतना करना है। इसके अलावा दोस्तों, अगर कभी भी स्किन पर किसी तरह की सूजन, घाव या मूंदी चोट हो यानी गुम चोट हो तो patharchatta के द्वारा आप बिल्कुल उसे भी ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आपके चार पांच पत्तों को ताज़े-ताज़े तोड़ना है और संक्रमित वाली जगह पर लगाना है जहां पर भी सूजन है या घाव है, जिससे आपका घाव और सूजन कम होगा। इसके लेप से शरीर पर हुई रैशेज या खुजली की समस्या भी दूर हो जाती हैं। तो काफ़ी फ़ायदा करता है ये patharchatta ka podha. इसके और भी बहुत सारे उपयोग हैं। अगर आप इसी तरह आयुर्वेदिक औषधियों के बारे में जानना चाहते हैं और ख़ास तौर से ऐसी बहुत सी औषधियाँ हैं जिन्हें आप अपने गमलों में लगा सकते हैं घरों में, और उनका प्रयोग करके आप स्वस्थ रह सकते हैं और हज़ारों लाखों रुपए जो दवाइयों पर खर्च होते हैं, इसके अलावा शरीर को जो कष्ट पहुंचता है उससे भी आप बचे रह सकते हैं अगर आप इन औषधियों को अपने आसपास गमलों में लगा लें। तो आगे आपको इसके और भी प्रयोग बताते हैं। इसके पत्ते दस्त की समस्या में भी फ़ायदा करते हैं। पत्तों से रस निकाला जाए, उसमें चुटकी भर पिसा हुआ जीरा पाउडर और आधा चम्मच देसी घी मिलाएं। इस मिश्रण का दिन में दो बार सेवन करने से दस्तों में भी फ़ायदा होता है। और दोस्तों, जिन लोगों को अक्सर सर दर्द की समस्या रहती है वो patharchatta के माध्यम से अपने सर दर्द को भी दूर कर सकते हैं। इसका बना लेप न केवल सर दर्द को कम करता है बल्कि माइग्रेन की समस्या को भी दूर करता है। इसके लिए आपको patharchatta के पत्ते को पीसना होगा और उसका लेप अपने माथे पर लगाना होगा। ऐसा करने से सर दर्द भी दूर हो जाएगा। और patharchatta के पौधे में जो एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जा सकते हैं उससे दांतों के लिए भी फ़ायदा लिया जा सकता है। इसमें एंटीवायरस और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो मुंह को साफ रखने के साथ-साथ दांत के दर्द को दूर करते हैं। बरसों से patharchatta का उपयोग दांत के दर्द को दूर करने के लिए पारंपरिक दवाई के रूप में हो रहा है।
और दोस्तों, आप चाहें तो इस तरीके से इस पौधे को अपने घर में ला सकते हैं। आपके आसपास जो भी नर्सरी है वहाँ पर आसानी से ये पौधा मिल जाएगा। और इसका उगने का तरीका भी बहुत आसान है, किसी बीज आदि की आवश्यकता नहीं है। केवल आप इसके पत्ते या टहनी को अपने गमले में गाड़ देंगे तो वहीं पर कुछ समय बाद उगना शुरू हो जाता है। बहुत ही आसान है। और दोस्तों, इसका सबसे बड़ी बात है कि इस पौधे के इस्तेमाल का तरीका यह ही है कि पौधे के केवल दो पत्तों को तोड़ें सुबह-सुबह और इसे साफ करके इसका सेवन सुबह उठकर खाली पेट गर्म पानी के साथ करें। और अगर आप ऐसा रोज़ करेंगे तो जिन लोगों को भी पथरी की शिकायत है पूरी तरह से टूटकर ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा patharchatta के पत्तों को बारीक-बारीक चबा कर खाते हो या इसका प्रयोग आप पकौड़ी बनाते समय भी इसका करते हो तो आपकी सेहत के लिए ये तब भी फ़ायदेमंद होता है, यानी किसी तरीके से भी आपको इसका सेवन करना चाहिए। और पेट दर्द में हम आपको बता चुके हैं, पेट दर्द में भी ये काफ़ी फ़ायदा करता है। उसमें आप थोड़ा सा अदरक का रस या सौंठ हल्की सी मिला कर ले लें तो पेट दर्द में भी इंस्टेंट लाभ करता है। जिन लोगों को पित्त आदि की पथरी होती है उनके लिए भी ये बहुत सारा फ़ायदा देता है, जो इसके लिए हम अलग से आपके लिए कंप्लीट विधि दे देंगे। तो ये बहुत सारे फ़ायदे हैं और इस तरह के पौधे आपको भी अवश्य अपने घर पर अपने गमलों में रखने चाहिए। और अगर आप इसी तरह की अमूल्य जानकारियाँ चाहते हैं तो चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में, क्योंकि हम यहाँ पूरी सीरीज आपके साथ शेयर कर रहे हैं कुछ ऐसे अमूल्य पौधों की जिनको आप गमलों में भी उगा सकते हैं और जिसके द्वारा आप लाखों रुपए का डॉक्टरों का बिल बचा सकते हैं। एक तरीके से इन पौधों को आप हेल्थ इंश्योरेंस भी कह सकते हैं, जो आपके बहुत सारे पैसे बचाएंगे और आप हमेशा स्वस्थ भी रहेंगे। तो स्वस्थ जीवन के लिए Ayurveda से जुड़िए, प्रकृति के करीब आइए और योग को भी अपनाइए। आपके लिए सारी विधियां इस चैनल पर जल्द ही आ रही हैं, तो आप चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट्स कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और साथ ही सब्सक्राइब भी करके देखिए, हर वीडियो को अवश्य देखिए। मिलेंगे नई-नई जानकारियों के साथ हर रोज़।